अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो पिछले हफ्ते हम लोग गए थे अजमेर शरीफ और ये कुछ वीडियो है अजमेर शरीफ का। ये देखिए, ये है जन्नती दरवाज़ा जो कि आठ जनवरी से खुल जाएगा छः दिनों के लिए। हाँ, तो हम लोग गए थे, हमें, जिया, उसकी मम्मी, है ना, हम लोग सब मिलके गए थे अजमेर शरीफ। ये देखिए, ये है बाबे जन्नत, देखिए ऊपर में लिखा हुआ है, यही है वो जन्नती दरवाज़ा, ठीक है।
और बोले कि कि इसकी कि इसकी नन्ना
और आगे आपको ये सारा वीडियो भी मैं दिखाऊंगा किस तरह का क्या था। तो यहाँ पर लोग जा कर के पकड़ करके दुआ मांगते हैं, ठीक है।
कि इसकी पापा बोले पापा इस पापा इसको बोले पापा बोले बोले कि इसकी जिया का पापा बोले ना पापा बोले ना कि जिया का नन्ना और मामू जान थे।
ये है। और इस समय देखिए ये बाबा फरीद का चिल्ला है और यही वो जगह है जहाँ ख्वाजा गरीब नवाज़ ने पर्दा फरमाया था। ये भी मुहर्रम के वक्त में ये चिल्ला खुलता है। मुहर्रम के वक्त में जब फरीद, हज़रत फ़रीद का जब उर्स चलता है तो इस वक्त ये जो हरा रंग का ये जो चिल्ला है ये खुलता है। और ये नीचे, इसी के नीचे ख्वाजा गरीब नवाज़ जब इबादत के लिए गए थे तो पर्दा फरमाए थे। तीन दिन, तीन से चार दिन में लोगों जब अंदर गए तो पाया कि वो दुनिया से चले गए, तो यहीं पर है वो जगह, ठीक है। और आगे देखिए ये दाहिने तरफ जो दिख रहा है ये आपका जहाँ ये शाहजहाँ मस्जिद है, यहाँ पर नमाज़ होती है। यहाँ चार पांच मस्जिद है अजमेर शरीफ के अंदर। तो यहाँ से जब आप आगे जाएंगे तो आपको वो गेट मिलेगा जहाँ से चादर उधर जाई जाती है। और ये मैं जन्नती दरवाज़ा को छूता हुआ <laughs> और चलिए आगे भी मैं ये वीडियो सारा आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा कि किस तरह का है, ताकि आप लोग अगर जाएं तो आप लोगों को किसी तरह की परेशानी ना हो। और ये मस्जिद की तरफ से देखिए, यहाँ ऊपर औरतों को भी जाया जाता है नमाज़ के वक्त छोड़ करके, यहाँ नमाज़ें भी होती है, ठीक है। और तो आगे मस्जिद है, जुमा के वक्त मैं कहूँगा कि आप लोग यहीं पे पढ़ें। जब पढ़ने के जब इरादा रखें जब नमाज़ पढ़ने का तो कुछ वक्त पहले आए, क्योंकि नमाज़ के वक्त में यहाँ काफ़ी भीड़ हुआ करता है और उर्स में काफ़ी भीड़ रहेगी। तो आप लोग ध्यान से आएँ, अपने पर्स मोबाइल का ध्यान रखें और कोई एक जगह आप लोग अपना फ़िक्स कर लें कि ये आइदर जन्नती दरवाज़े की तरफ या गेट के तरफ या ख्वाजा गरीब नवाज़ की बीवी के, के कब्र के तरफ या फिर जहाँ से चादर जाती है उस जगह एक फ़िक्स कर लें कि हम लोग कोई हिलाए तो यहीं पर आकर मिलें। तो इसके आगे मैं आपको और भी वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको मैं डिफरेंट डिफरेंट जगह के बारे में आपको बताऊंगा कि कहाँ पर क्या है, कहाँ पर क्या। ये देखिए इस तरफ आपकी अकबरी मस्जिद, तो वो उस, उसे बादशाह अकबर ने बनाया था। और ये है ख्वाजा गरीब नवाज़ का दरगाह। ऊपर जो आप जो कलश देख रहे हैं वो सोने का कलश है, तो इसीलिए कहा भी जाता है कि सोने के कलश वाले गरीब नवाज़। और इस तरफ से देखिए, और ये पीछे साइड है, इस साइड इस तरफ से चादर जाई जाती है और यहाँ शाम के वक्त में कव्वाली भी हुआ करती है। तो हम लोग जाते थे, मेरी बेटी को बड़ा अच्छा लगता था, वो काफ़ी आराम से वहाँ बैठी रहती थी और, और हम लोग।